आमतौर पर एक परिवार में आ, पिताजी जो होते हैं वो बच्चों के लिए गिफ्ट्स लाते हैं ना, तो गिफ्ट्स को देते वक्त समझ लीजिए तीन बच्चे हैं तो वो तीनों को गिफ्ट देते हैं और वो गिफ्ट हर एक के लिए है। लेकिन समस्या ये है कि मेरे पिताजी ने मुझे ये गिफ्ट दिया, अगर ऐसा सोचें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन एक पर्टिकुलर जन या फिर एक पर्टिकुलर बच्चा जो है वो कंपेयर करते ही जा रहा है। तो वो कंपेयर करते वक्त वो कैसे करते हैं, एक कुछ अलग तरीके से करते हैं। अब इसकी जो पृष्ठभूमि है उसे हम मैथ्यू 25 में देखेंगे। Welcome to दृष्टांत और रहस्य, ब्रदर M. D. Jagan के साथ बहुत सवाल है हमारे साथ में, हम इस सवाल को भी पूछेंगे। आइए चलिए देखते हैं। Brother Jagan, welcome to the program.
धन्यवाद।
जैसा कि मैंने बिगनिंग में कहा, परमेश्वर सबको इक्वली गिफ्ट दे रहे हैं। इक्वली दे रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन उससे ज़्यादा सबको दे रहे हैं, उनके नज़रिए में तो बड़े दिल दिल से दे रहे हैं। मैथ्यू 25 इसे कैसे विस्तृत करते हैं, इस इस नज़रिए से राज्य कैसा रहेगा कहने का क्या कनेक्शन है, तो इस पॉइंट को हम कैसे स्पष्ट करेंगे?
देखिए, मत्ती 25 से पिछली बार हमने एक दृष्टांत देखा था।
जी,
अब उसमें एक और पार्ट है, एक और दृष्टांत है। वो कहाँ पर है देखे तो मत्ती 25 में, मत्ती 25:14 में है। यहाँ 30-31 वचन या वचन 30 तक है। यही बात एक और जगह पर है। कहाँ पर?
तो वो दृष्टांत के रूप में ही कहते हैं,
दृष्टांत के रूप में लूका 19 में इसके बारे में बताया गया है, यानी सेम कॉन्टेक्स्ट लेकिन अलग विषय उसमें जोड़ दिया गया है।
सेम कॉन्टेक्स्ट। जी,
कॉन्सेप्ट एक ही है। अब यहाँ पर किसके बारे में बताया गया है? गिफ्ट्स देने के बारे में बताया है। वही बुलाकर दे रहे हैं। जब वो बुलाकर देते हैं तो वो अयोग्य व्यक्ति को ये गिफ्ट नहीं दे रहे हैं। निश्चय ही वो जिसे दे रहे हैं वो व्यक्ति तो उस गिफ्ट के लिए योग्य व्यक्ति हो, जैसे आपने कहा बच्चों को दिया है। सामान्य रूप में देखें तो बाइबल में पवित्र आत्मा के अभिषेक के बारे में इस तरह से बताया, ये तो गिफ्ट है पिता परमेश्वर से हमें जो प्रतिज्ञा दी गई है वो तो पवित्र आत्मा है, इस तरह से कहा है। अब जो प्रतिज्ञा किया हुआ पवित्र आत्मा है उसे पाने के लिए एक शर्त की ज़रूरत है। यहाँ ये शर्त क्या है? जो यीशु के लहू के द्वारा धोए गए हैं और उसकी संतान हो गए हैं। जब हम उसकी संतान बन जाते हैं तो वो हमें ये वरदान देते हैं। पवित्र आत्मा क्या करता है? उसके पास अपने वरदान हैं, उसके नौ वरदानों के बारे में हमने देखा है, और वो तो उसने मुफ्त में दिए हैं। आपने बताया कॉन्सेप्ट मुफ्त में दिए, लेकिन यहाँ पर इन वरदानों को कैसे उपयोग किया गया है ये कॉन्सेप्ट बताया है। यानी मत्ती 25 में, लूका 19 में इस तरह बताया है कि हमें जो दिया गया है उसका कैसे उपयोग किया जा रहा है। देखने पर ऐसे लगता है कि ये प्रभु के दासों के लिए है। एक और बात है जिसे हमें अच्छे से जान लेना है, शायद किसी दिन इस पर हम विस्तार से बात करेंगे। वो क्या है? हम्म, यहाँ प्रभु के दास और विश्वासी ये दो कैटेगरी हैं।
ये दोनों कैटेगरीज को उसने अलग किया है, खुद ही इसे अलग किया है, लेकिन बाइबल में ये दो कैटेगरीज तो नहीं है। जब विश्वासी को बुलाया जाता है, नए नियम के बारे में कह रहा हूँ, नए नियम के अनुसार उद्धार का अनुभव करने के बाद में क्या आता है, यानी रेवलेशन वन में, यानी प्रकाशित वाक्य एक में प्रभु ने कहा है, वचन छह कहता है, उसने हमें एक राज्य यानी राजा और अपने पिता परमेश्वर के लिए याजक भी बना दिया, King and priest.
King and priest.
अब ये राज्य और याजक पद ये दोनों हमारे लिए हैं, लेकिन सामान्य रूप में हम इन दोनों को अलग कर देते हैं।
और ये सबको दे रहे हैं।
सभी को देखिए, बुलाने के बाद में सभी को सेवकाई का बोझ दिया है और एक अधिकार का बोझ दिया है। ये दोनों हैं कि हम स्वर्गीय राज्य के लिए काम कर सके। स्वर्गीय राज्य किस पर आधारित है ये पूछे तो याजक पद पर आधारित है। देखिए, अगर आप किसी भी देश में चले जाएं, सिविल लॉ अलग है, रिलीजियस लॉ अलग होते हैं।
जी।
ये संसार का नियम है, पर स्वर्ग में ये दोनों एक साथ हैं। इन दोनों का एक साथ होने का नाम मलकीसदेक यानी बाइबल के अनुसार अगर हम यहाँ पर कहते हैं तो देखिए, आज हमें ये जो बुलाहट दी गई है और जो फिर वरदान दिए गए हैं यानी गिफ्ट्स, प्रीस्टहुड। अब यहाँ पर जो काम हम करते हैं उसके अंदर एक और प्रकाशन है। तो क्या सभी प्रभु के सेवक हैं? हाँ, सभी प्रभु के सेवक हैं। हम सभी के ऊपर सुसमाचार प्रचार की जिम्मेदारी है, मैं कहूँगा we must preach. लेकिन पूरे समय की सेवा में आने के लिए एक बुलाहट चाहिए। निश्चय ही हमें ये सेवकाई करनी होगी। जब हम इसे करते हैं और परमेश्वर उसमें देखते हैं कि हम छोटी बातों में विश्वास योग्य रहे हैं, वो हमें और ज़्यादा देते हैं और हमें पूरे समय की सेवकाई में लेकर आते हैं। उसके पहले का ये कदम है इस दृष्टांत में। अब सभी लोगों को उसने क्या किया है, उसने उन्हें एक टैलेंट दिया हुआ है। अब ये तोड़ा जो शब्द है, अगर हम इसे बाइबल के अनुसार देखें तो पाएंगे, यानी ये तो एक लमसम अमाउंट है, इस तरह बताया गया है। और अगर इसे आत्मिक रीति से देखा जाए तो हर एक को परमेश्वर ने एक वरदान दिया है या कोई टैलेंट दिया है। तो जब वो आएंगे यानी प्रभु आएंगे तो हमने इसके साथ में क्या किया, यही तो सवाल होता है। प्रभु ने हमें जो टैलेंट या वरदान दिए हैं उसका हमने क्या किया है, यही बात है। हमने क्या किया इसे ही परमेश्वर देखने वाले हैं। तो जब हमें उसे उपयोग करना है, यानी यहाँ पाँच के दस बनाने हैं, दो के चार बनाने हैं, यहाँ पर यह बताया कि उन्होंने कैसे बनाए, लेकिन इनमें से एक ने उसका उपयोग ही नहीं किया, उसे बस संभाल के रख दिया।
छिपा के रख लिया।
ठीक है, इसे यहीं पर छोड़ते हैं। कहिए कि आपने अपने बेटे को कुछ दिया है, जब आप वापस आते हैं तो वो आपको बताता है कि उसने संभाल के रखा है, तो आपको गुस्सा आएगा या उस पर प्रेम आएगा?
अब ऐसा कहा जाए तो कम से कम सुरक्षित तो रखा है, उसी सोच की तरफ रुझान हो।
इसने संभाल कर रखा है, लेकिन यहाँ पर उद्देश्य क्या है?
हाँ सही है,
अगर मैं इसका उपयोग करूं तो क्या ये खत्म हो जाएगा?
वो वैसे ही सोच रहे हैं,
ये सोचता है। तो जब प्रभु वापस आएंगे तो मुझे क्या देना होगा?
हिसाब तो देना है।
लेखा देना होगा। क्या मैंने उस धन को दुगना किया है क्या, या जो दिया था उसे वापस कर दिया?
अब जो है वो दे दिया तो बस बच गया। हाँ हाँ।
मैं बच जाऊंगा, यही विचार था। इस तरह की मनोदशा एक लिमिट के बाद में सेवकाई में आती है, जीवन में आती है।
अब जब आप मिनिस्ट्री की बात करते हैं प्रभु तो सबको बुलाते ही हैं और सभी लोग मिनिस्ट्री के अंदर में आना है, ये एक नज़रिया है। लेकिन हम जहाँ कहीं भी हो, हमें सही तरह से वो एक स्पिरिट ऑफ एक्सेलेंस जब करेंगे तो वो खुद ही एक दृष्टांत है, ऐसा एक पॉइंट।
हमारी गवाही हमारी सेवकाई है, यानी आप किस तरह से रहें और आपकी गवाही किस तरह से है, यही सेवकाई है।
जी हाँ, मैं वही कह रहा हूँ, हाँ।
और ये तो पौलुस की पत्री के अनुसार उसने कहा, तुम ही जीवित पत्री हो, इस तरह से कहा, यू आर द लेटर्स.
जी। जी हाँ, मैं इस पॉइंट को इसलिए कह रहा हूँ कि मैं ज़ोर इसलिए दे रहा हूँ कि जो देख रहे हैं वो ये नहीं सोचना चाहिए कि ये मेरे लिए नहीं है, मैं तो फुल टाइम नहीं हूँ, ऐसा नहीं है। सबके लिए हिसाब है, मैं बस उसी वही
देखिए, इसलिए जैसे शुरू में हम बात कर रहे थे तो मैंने कहा हर एक की एक सेवकाई होती है, और ये सेवकाई उनके दफ्तर की जगह हो, पढ़ाई की जगह पर हो या परिवार में हो तो करनी है।
हम्म।
आपके बेटे को महत्वपूर्ण बातें बताने के बजाय आप कैसे जीते हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगर बेटे को टीवी नहीं देखने के लिए कहते हैं और आप खुद टीवी देखते हैं तो वो क्या करेगा?
हम्म। वो भी देखना शुरू कर देगा।
वो टीवी देखेगा, आप उससे कुछ कहे तो कहेगा आप भी देखते हैं। मैं सरल रूप में ये कह रहा हूं।
जी।
अब सामान्य रूप में घर में ऐसे ही होता है, यानी हम जो करते हैं वो उसे देखते हैं।
हम्म।
वो ये भी देखते हैं कि मैं क्या कह रहा हूं, दोनों एक हो जाए तो ही वो उसे फॉलो करेगा।
हम्म।
जो आप कह रहे हैं उसे नहीं करने का वो निर्णय लेगा तो उसे ही फॉलो करेगा। तो देखिए, हम ही वो मुख्य गवाही हैं। हमें मसीह को दिखाना है और जो कुछ भी हम कहते हैं वो मसीह की ही बातें हो, लेकिन ये केवल कुछ हद तक है।
हम्म।
इसमें हम कितने ईमानदार हैं ये परमेश्वर देखते हैं। देखिए, एक निश्चित समय में जो धर्मी जन की विशेषताएं हैं वो मेरे जीवन में दिखती हैं, मेरे ऑफिस में दिखाई देती है, मेरी पढ़ाई में दिखाई देती है। तो परमेश्वर क्या करते हैं, हमें बुलाकर हमें एक टैलेंट देते हैं। अच्छा, तुमने ये बहुत अच्छा किया है, तुम इसे लो, इस तरह से कहते हैं। अब उस टैलेंट को हम किस बुनियाद पर उपयोग करते हैं? जब हम इसे करते चले जाते हैं तो बाकी सब लोग क्या निर्णय लेते हैं? देखिए, एक समय में, देखिए मेरे लिए मैं यही कहूँगा एक उदाहरण के लिए कि कहिए प्रभु ने हमें एक सेवकाई दी, हमें उसने एक सेवकाई दी। अब इस सेवकाई को अब तक मैं अच्छे से पूरा करूं तो काफ़ी है। प्रभु आने तक एक समय में इंडियन क्रिकेट टीम कहती थी, 1980 में वो कहती थी, उन्हें खेलने की ज़रूरत ही नहीं, वो ग्राउंड में आ भी जाए तो भी जीत जाएंगे, जो विकेट है वो तो गिरती ही चली जाएगी, खड़े नहीं रह पाएंगे, आउट होते जाएंगे, यानी ओवर्स तो बाकी है लेकिन विकेट नहीं है।
हम्म।
आज भी सेवकाई में बहुत से लोग कहते हैं यही काफ़ी है, हम ऐसे ही जीत जाएंगे। इस तरह से आज देखिए बहुत से लोग किस तरह से हैं, सेवका इस स्तर पर आ जाए तो काफ़ी है। लेकिन परमेश्वर ने जो भी विषय मुझे दिया हुआ है, फल की अपेक्षा किए बिना वो देंगे ही नहीं।
हम्म।
जो भी उसने दिया है, अगर हमारे शब्दों में कहे तो लाभ देखे बिना वो नहीं करेंगे।
हम्म, एक मास्टर प्लान वो सोच रहे हैं और एक उम्मीद से ही उसे कर रहे हैं, दे रहे हैं।
अपेक्षा के साथ करते हैं, क्योंकि ये जो लाभ है ये ये पैसों पर आधारित नहीं है, ये लाभ तो आत्माओं पर आधारित है।
एग्जैक्टली।
जब वो जो लाभ है हमें दिया जाता है देखिए, उससे हमें भी लाभ मिलता है।
हम्म।
एमएलएम मार्केटिंग में आपने ये देखा होगा। देखिए, जो व्यक्ति आता है उससे भी लाभ मिलता है, इंट्रोड्यूस करने वाले को लाभ है। उसी तरह से ये है। अब यहाँ पर क्या होता है, एक ही जगह पर हम आकर रुक जाते हैं। ठीक है, अगर इससे बढ़कर हम कुछ करें तो समस्या न हो जाए, इस तरह कहते हैं। यानी इसी के साथ में मैं ऐसे ही सेटल होकर बैठूंगा और खुद को ढांक लूंगा।
इस बात से मुझे एक व्यक्ति की याद आती है, चालीस साल से सेवकाई कर रहे हैं, बहुत कड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन आज उनकी उम्र हो गई है और उनकी चालीस साल की सेवकाई में उन्होंने अगले लीडर को तैयार नहीं किया। तो वो सोच रहे हैं कि एक स्टेज के बाद सब मेरे साथ ही चले जाएं, बस ऐसा कह रहे हैं। तो यही आप जो कह रहे हैं वो सेटिस्फैक्शन है, ऐसा एक सवाल खड़ा होता है।
जी हाँ, देखिए, सेवकाई में या कोई भी विषय हो या ऑर्गेनाइजेशन ही क्यों ना हो या सेवकाई हो, मैं केवल सेवकाई के बारे में नहीं कहना चाहता हूँ। अगर अगली पीढ़ी को तैयार नहीं किया गया है तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या सेवकाई हो, चाहे कोई भी टीम हो, नहीं रहेगी।
हम्म।
कोई भी ऐसा नहीं चाहता है। क्या कोई भी देश इस तरह से उनके देश की सेना का कोई अगला अधिकारी ना हो ऐसे चाहेगा?
हम्म।
नहीं चाहेगा। अगली पीढ़ी के लिए टीम चाहिए, अगली पीढ़ी के लिए डॉक्टर चाहिए, हम ऐसे सोचते हैं। इसी तरह से अगली पीढ़ी को सुसमाचार बताने के लिए गवाह के रूप में खड़े रहने के लिए कोई ना कोई व्यक्ति चाहिए ना।
हम्म।
उदाहरण के लिए प्रभु को देखिए, उसने क्या कहा? तू इन्हें अपने बाल बच्चों को समझाकर सिखाया करना, उन्हें बताना, इन्हें लिखना, ये सब उसने क्यों कहा था? अगली पीढ़ी को तैयार करने के लिए। एक हद तक अभी क्या हो रहा है, जो कुछ भी अभी हमारे पास है वह हमारे साथ खत्म हो रहा है।
जी हाँ, वो तो है। खैर दूसरी बात है, वो मोसेस और जोशुआ, वो क्लिप में, वो थॉट में ही मोसेस को उन्होंने बरी बरी कर दिया, उनके लेवल में उन्होंने देखकर कर दिया, पर जोशुआ को इंट्रोड्यूस करते वक्त मोसेस के लिए वो दुखी नहीं हुए। वो जो है वो जोशुआ को देखकर अगला तू जाना, ऐसा उन्हें पुश कर रहे हैं। तो बहुत क्लियर है उनका थिंकिंग। <laughs>
परमेश्वर ने तो तैयार करके रखा है अल्टरनेट।
ऑल्ट
मैं हमेशा कहता हूं, परमेश्वर अल्टरनेट रखे बिना कुछ भी नहीं करते हैं।
जी।
हमें ही इसके बाद में क्या करना है, सडनली हमारे साथ काम करने वाला, मीडिया में हम कहते हैं एडिटर, वो नहीं आए तो हम सोचते हैं कि हमारे पास दूसरा एडिटर नहीं है। इस तरह की सोच यीशु के पास में नहीं है, <laughs> क्योंकि ये राज्य है।
करेक्ट।
राज्य में देखिए सारी बातों में हमेशा बैकअप होता है। आप बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को देखिए, क्या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल ऐसी निठल्ली रहती है?
हम्म।
ज़्यादा कर्मचारी हो गए तो उन्हें निकाल देते हैं, ले ऑफ कर देते हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर काम करने के लिए कोई नहीं, इसलिए वो बस रुक जाते हैं।
जी।
उनके पास बड़ा बैकअप होता है। ये बैकअप का टॉपिक आज हम नहीं देख रहे, लेकिन यही कहूंगा कि ये तो अगली पीढ़ी है, बैकअप अगली पीढ़ी है। हमारे गांव में खेती किसानी में वो कहते थे, आप जो कुछ भी खेती किसानी करना चाहते हैं वो धान के कुछ बीज रखते हैं, ये धान के बीज अगली पीढ़ी है।
हम्म। वो बेस है।
जी, वो बाकी सब बेचते हैं, इन्हें नहीं बेचते हैं, ये बनाए रखते ताकि अगली पीढ़ी को ला सके। आज सेवकाई में क्या अगली पीढ़ी है?
ये केवल सेवकाई में नहीं, लेकिन सभी कामों में यह ऐसा क्यों होता है? एक स्तर पर ऐसा क्यों होता है? देखिए, यहाँ पर ये बात छिपा कर रखते हैं, यहाँ पर समस्या क्या है? वो है भय।
भय तो है, पिताजी के हार्ट बीट को उन्होंने सही तरह समझ नहीं पाया, ये ऐसा एक सवाल भी खड़ा होता है।
वो इसे अलग तरह से समझ गया था।
जी हाँ, वही मैं सोच रहा हूँ, वो लोग दोनों ये ये दोनों सही तरह समझ गए। इन द पर्टिकुलर पर्सन जिनके पास टैलेंट है, वो कैसे रिवर्स में समझ गए, ऐसा एक सवाल पैदा होता है।
जी, ऐसा है कि एक पिता के दो बेटे हैं, दोनों अलग तरह से सोचते हैं।
हाँ।
ये तो पिता के लिए है और चलिए इस तरह से देखते हैं कि घर में एक बेटी है और एक बेटा है। पिता जो है वो तो बेटी से मित्र जैसे व्यवहार करते हैं, पर बेटे से दुश्मन जैसे व्यवहार करते।
जी।
बेटा माँ के पास जाकर कहता है, पिताजी हमेशा मुझे डांटते रहते हैं। लेकिन पिता का जो प्रेमी हृदय है वो किसे पता है? बेटी को पता है। अब जो बेटी है, यहाँ पर देखिए, बेटी बहुत करीब आ जाती है, लेकिन बेटा आसानी से करीब नहीं आता है। यदि बेटी नहीं है तो बेटा होगा या शायद करीब ना आए। इसका कारण क्या है? बेटे के व्यू में पिता जो है वो डांटने वाले, अनुशासित करने वाले हैं, लेकिन बेटी पिता को प्रेम करने वाले के रूप में देखती है। पिता तो एक ही है, दोनों का व्यू है।
व्यू।
यहाँ पर तीन लोगों का व्यू है, दो एक कैटेगरी के हैं और एक एक कैटेगरी का, लेकिन इन दोनों में पिता का भय होता है। उन्हें दिया गया है, उन्हें वहां पर उसे बहुगुणित करना है, मेहनत करनी है।
हाँ, हार्ड वर्क कर रहे हैं,
डर के कारण मत कीजिए। यहाँ पर केवल भय ही नहीं है, पर आलस्य भी है, क्योंकि बुनियादी रूप में परमेश्वर आलसी को आशीष नहीं देते हैं।
Fundamental truth.
fundamental law, Truth. अब यहाँ पर हम अलग नहीं कर रहे हैं जिनमें पवित्र आत्मा और जिनमें पवित्र आत्मा नहीं है।
जी।
एनीबडी, एनीवन, नेचर, बस केवल लिविंग थिंग्स को लीजिए, यानी कोई भी प्राणी आलसी नहीं होता है, नहीं होता है।
नेचर, उनका नेचर है। हम्म।
नहीं तो क्या होगा, वो नाश हो जाएंगे।
और उस आलसपन से ही आ, मुझे कुछ नहीं कुछ नहीं हो रहा है, ऐसा बोलना भी सही सही नहीं है,
जी, न्याय ही नहीं है। देखिए वो क्या कहते हैं, एलिय्याह को कौवों ने भोजन दिया था, उस तरह क्या परमेश्वर मुझे नहीं देंगे? इस तरह कहते हैं।
लॉजिकल रहता है।
लॉजिकल लगता है, लेकिन वो अपनी सुविधा के अनुसार वचन को बदलते रहते हैं। मैंने कुछ लोगों को देखा है, वो समय समय पर ये कहते हैं, यहाँ सेवकाई करना बहुत ही मुश्किल है, बाहर नहीं जा सकते हैं। ठीक है, आप क्या कर रहे हैं? प्रार्थना कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पर क्या हुआ, वो सब लोग किसी तरह से आत्मिक आलस्य में आ गए हैं। आत्मिक आलस्य। अब एक पीढ़ी में पिता ने बहुत अच्छी सेवकाई की, कोई जगह नहीं जहां पर नहीं चले। अब उसका फल तो आया होगा। अब ये जो फल है वो चर्च में, सेवकाई में अच्छे से फलवंत हो रहा है।
अब पिता के बाद बेटा आया, अब बेटे को दुगना मिल गया, पर बेटा पिता के जैसे नहीं करता है। वो आराम से एसी रूम में बैठता है, आराधना में आते हैं, सब कुछ करते हैं। कहिए प्रचारक के बेटे के बारे में, वो एसी रूम में बैठते, खाते हैं और आते हैं। तो सब लोग क्या कहते हैं? उसने अपने पिता जैसे काम नहीं किया, पिता जैसे काम नहीं किया, लेकिन सेवकाई अच्छी बढ़ रही है, है ना? हाँ। इसका कारण क्या है अगर ये पूछे तो ये उनके पिता की मेहनत है जो अगली पीढ़ी तक आ पहुंची है, वो आ चुकी है। लेकिन बेटा क्या सोचता है, मैं अपने पिता से बेहतर सेवकाई कर रहा हूं, अच्छा काम कर रहा हूं।
हम्म।
अब यहां पर क्या हो रहा है, वो सेवकाई नहीं कर रहा है, पिता के जैसे काम नहीं किया, चला फिरा नहीं, प्रचार नहीं किया, आए फल को अच्छे से खाया। उसके बाद की पीढ़ी का क्या होगा? तीसरी पीढ़ी, आप देखिए उनके बाद की सेवकाई, वो ऑर्गेनाइजेशन सब डल हो जाएगा। मैंने एक बड़े इकोनॉमिस्ट का आर्टिकल पढ़ा, इकोनॉमिस्ट का आर्टिकल, उसमें क्या लिखा था, चाहे कितना भी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हो, तीसरी पीढ़ी के बाद में चौथी पीढ़ी में डाउन हो जाता है।
हम्म।
कारण क्या है ये पूछे तो ये रेयर बात है, कुछ लोग इससे बच निकलते हैं, ज़्यादातर तीसरी या चौथी पीढ़ी में ऐसे बिल्कुल खत्म होते हैं। कारण क्या है, पहली पीढ़ी के लोगों में जो उनमें आग थी वो दूसरी पीढ़ी में नहीं थी, तो पहली पीढ़ी के जो फल है वो तो दूसरी पीढ़ी ने पाए। अब तक अच्छा है क्योंकि वो तो बो कर चले गए, फसल नहीं काटी, उनकी फसल दूसरी पीढ़ी ने काटी है अच्छे से।
हम्म।
लेकिन तीसरी पीढ़ी में तो न बोना होगा न काटना होगा, वो बस खो देंगे। आज ये जो स्वभाव है कि दूसरी पीढ़ी को छिपाए रखें, इसमें ज़्यादातर देखा जाए तो ये तो आत्मिक रीति से आलस्य है, और इसके लिए वो तो बाइबल से वचन लेते हैं।
हम्म।
किसी विषय के बारे में कहते हैं, क्या कहते हैं, प्रभु की इच्छा के बिना आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, प्रभु की इच्छा के बिना कुछ नहीं कर सकते, और वो खुद कुछ नहीं करते हैं।
हम्म।
पूछे तो कहते प्रभु की इच्छा या नहीं पता नहीं, प्रभु की इच्छा पता नहीं। प्रभु ये कहते हैं, ये मेरा व्यक्तिगत विचार है, मेरी सेवकाई में मैं यही करता हूँ, कुछ तो करना होगा, ऐसे बैठकर नहीं रह सकते।
जी।
कुछ कीजिए, आप प्रार्थना करके कीजिए जैसे कि यीशु ने किया था, प्रभु ये तेरी इच्छा है तो ये पूरा हो, आगे बढ़िए, इसे कीजिए। इच्छा नहीं है तो ये पूरा नहीं होगा, इच्छा है तो आगे बढ़ते जाइए। तो मैं ऐसे ही क्यों चुपचाप बैठे रहूं? कई बार देखिए, मैं एक पास्टर को जानता हूं जो नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट के हैं, कभी उन्हें खाली बैठे हुए नहीं देखा। यदि मैं उनसे मिलने के लिए गया हूं तो भी व्यस्त रहते हैं, सक्रिय रहते हैं, कुछ न कुछ सेवकाई करते रहते हैं। एक बात जो मैंने उनमें देखी है, बाकी सारी बातों को तो ऐसे ही छोड़ दीजिए, लेकिन वो सेवकाई में इतने एक्टिव रहते हैं, मैं उन्हें देखता हूं तो लगता है मुझे उनके जैसे एक्टिव होना है। मदुराई में एक पास्टर है, वो भी वैसे ही हैं। यदि उन्हें देखें साठ या सत्तर साल के हैं, अभी भी भागदौड़ करते, बैठे नहीं रहते हैं।
जी।
इस तरह से जो व्यक्ति एक्टिव होता है उससे प्रभु प्रसन्न होते हैं।
हम्म।
देखिए, अभी एक ग्रुप है, यंग एज ग्रुप है, उनके सोफेस्टिकेटेड लाइफ में देखिए इस समय पूरे संसार में, यानी एसी रूम में चला गया है पूरा संसार, तो जाकर काम करने का विचार तो उनमें आता ही नहीं है। इसका फल क्या होता है? उनके सारे टैलेंट छिपे हुए रहते हैं। परमेश्वर आलसी लोगों को आशीष नहीं देते हैं। परमेश्वर की योजना है कि वो हमें बहुगुणित कर दे। बहुगुणित किए बिना कोई भी सेवकाई, कोई भी परिवार, परमेश्वर को ही देखिए, मनुष्य को बनाकर उसने क्या कहा? फलो फूलो और पृथ्वी पर भर जाओ। यही तो परमेश्वर का बेसिक कॉन्सेप्ट है, बहुगुणन।
कॉन्सेप्ट। हम्म।
जो ऐसा नहीं करते हैं उनके लिए प्रभु कुछ नहीं कर सकते हैं। यदि हम एक बात पर आत्मिक रीति से अगर सोचते चले जाएं, नूह से परमेश्वर ने कहा, यानी जब नूह जहाज से बाहर आ गया, उसके साथ उसके तीन बेटे भी आए, शेम, हाम और यापेत। यानी इन तीनों को देखकर परमेश्वर ने कहा होगा फलो फूलो और पूरी पृथ्वी पर भर जाओ। वचन में इस तरह से नहीं है। वचन में क्या बताया है? परमेश्वर ने नूह को और उसके बच्चों को आशीष दी कि वे फूले फले और पृथ्वी पर फैल जाए। अब कितनों को फूलना फलना है?
हर कोई मत
चारों को फलना फूलना था, लेकिन उसके बाद नूह की संतान नहीं हुई।
हम्म।
इसके पीछे में एक और सत्य है, वो क्यों नहीं आए? उन्हें आना चाहिए था। देखिए, ये विषय है चार बाइबल में, सुसमाचार चार, भूमि चार, यरूशलेम की चार दिशाएं, बहुत सी बातों के बारे में चार हैं। वाटिका में चार नदियां बहती थी, ये चार एक कॉन्सेप्ट है। यही तो नूह से भी कहा था, लेकिन उस समय नूह ने क्या किया? वो तो ऐसे बैठा रहा, फला फूला नहीं, तीन ही फलवंत हुए, एक फलवंत नहीं हुआ। उसका परिणाम क्या है? आज भी यही तो हो रहा है। एक समूह है जो फल फूल नहीं रहा है, बस वो क्या कर रहे हैं, बंद कर देते हैं। प्रभु ये कहते हैं कि जब वो वापस आएंगे, अब यहां पर लूका 19 से हमें देखना होगा।
हम्म।
लूका 19 में देखिए एक ग्रुप है, यहां पर जो ग्रुप है इसके बारे में मत्ती ने नहीं बताया है, मत्ती में से नहीं लिखा गया है, लेकिन लूका ने इसके बारे में लिखा है। यहाँ वचन 14 देखते हैं, लूका 19:14 में, परंतु उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे और उसके पीछे दूतों के द्वारा कहला भेजा, हम नहीं चाहते कि हम पर राज्य करे। यीशु मसीह आकर क्या करते हैं, वो उन्हें ये तोड़े देते हैं और आशीष देते हैं। ये पहले दे दिया गया है। किसे दिया? इस्राएली लोगों को दे दिया गया। देने के बाद परमेश्वर ने क्या किया? ये सोचा कि ये खुद सब कुछ कर लेंगे, और उसने क्या किया? देखिए, ये तो उसे देने वाले राजा को ही मारना चाहता था, बेस हटा रहा है।
बेस कोई।
इसका अर्थ क्या है अगर ये पूछे तो वापस आने के बाद में ही पूछना।
यदि तुम नहीं हो तो तुम पूछोगे ही नहीं।
हम्म, कहा वो थॉट ही कहाँ जा रहा है देखिए।
देखिए कहाँ चला गया। आज तो यीशु वापस नहीं आ रहे हैं, इस तरह का माइंडसेट है। यह आत्मिकता बहुत से लोगों में आ गई है। यीशु आज आ रहे हैं या कब आ रहे हैं हमें पता नहीं, लेकिन वो आज भी आ सकता है। बाइबल कहती है मनुष्य का पुत्र कब आएगा ये हम नहीं जानते। वो आज ही आ रहे हैं, इस विचार से जिए तो क्या होगा। वो आ रहे हैं, क्या इस भय में मैं अपना जीवन जी रहा हूं? यही तो सवाल है।
हम्म।
उन्होंने क्या किया? उन्होंने उस व्यक्ति को वहां भेजा जहां पर वो नहीं आएंगे। अधिकारी के पास। देखिए बाइबल कहती है कि वो वापस लौट आया। यहां पर लिखा है, यहां पर इस तरह से कहता है, जब वो राजपद पाकर लौटा, जब वो राजपद पाकर वापस लौटता है, पिता परमेश्वर ने क्या किया? जब तक कि मैं तेरे शत्रु को तेरे पैरों की चौकी न बना दूं, उसे दाहिने और बैठने के लिए कहा। हजार साल का राज्य किसे दिया गया है? यीशु को दिया गया, और यह भविष्य में होने वाला है। वो हजार साल मिलेनियम में राज्य करने के लिए वापस आ रहे हैं। जब वो आएंगे तो आप देख पाएंगे, यानी वो तो वहां पर रिजल्ट मांग रहे हैं सभी लोगों से। अब इस समय के बारे में देखिए, ये छिपा कर रखा गया समय तो यही है, वो समय यही है। अब वो पिता परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठे हुए हैं। अब वो क्या कहते हैं? राज्य को पाकर, पाकर यानी किसी को देना होगा।
जी।
वो पिता से इसे लेकर आ रहे हैं। आते ही हजार साल का मिलेनियम जो अब तक नहीं आया, और जब वो आएंगे तो इन्हें क्या करना होगा? इन्हें सब कुछ उसे सौंपना होगा। इसलिए यीशु ने कहा, प्रतिफल तो मेरे साथ है, हर एक एक काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है। अब देखिए, इस जगह पर इस समय में मैं बहुगुणित हो जाऊं, इस तरह से मैं रखा गया हूं।
हम्म।
अब वो चले गए हैं। अब एक समूह ने क्या किया है, उसके पास आए बिना ही, देखिए वचन कहता है यहाँ, देखिए अध्याय 19 में, उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे और उसके पीछे दूतों के द्वारा कहला भेजा, हम नहीं चाहते कि हम पर राज्य करें, यानी बड़े अधिकारी को बताया। इसराइलियों ने यीशु को मार दिया और वो कभी नहीं आएंगे इस तरह से सोचा था।
क्रिएटर को नहीं खत्म कर रहे।
सृष्टिकर्ता को मारा। इसराइलियों से कहे कि यीशु वापस आएंगे तो क्या मानेंगे?
हम्म।
पहले यीशु को सृष्टिकर्ता नहीं माना, फिर वापस आएंगे, मानेंगे क्या? नहीं मानेंगे। ये तो इसी तरह से यहाँ ये जो ग्रुप है, यीशु को व्यक्तिगत उद्धारकर्ता स्वीकार किया, लेकिन वो वापस आ रहे इसका कोई भय नहीं रखते हैं। दोनों एक जैसे ही है ना, एक ही कॉन्सेप्ट है।
जी।
इसके लिए वो नहीं है, वो नहीं आएंगे, ये कहते हैं। तो ये वो आ रहे हैं लेकिन उसके लिए कोई भी तैयारी नहीं करते। तो ये क्या कह रहे हैं? वो नहीं आ रहे हैं। दोनों एक ही कॉन्सेप्ट है।
हम्म।
तो अब ये सब किस तरह के कॉन्सेप्ट में आए हैं जो अपने तोड़े को छिपा कर रखते उस ग्रुप में हैं, लेकिन यहां पर जो गलती हो रही है, वो सोचते हैं वो सेवकाई करने में बहुत बिजी हैं, सभा कर रहे, कहते मेरी सेवकाई चल रही है, हाँ मेरी सेवकाई जैसे प्रभु ने मुझे दी है वैसी लौटा रहा हूं।
यानी कि सर्विस कर रहे हैं। हाँ, दिए और मैंने भी दे दिया ना।
लेकिन वो क्या कह रहे हैं? आराधना हो रही है, सभाएं हो रही हैं, मैं जाकर प्रचार भी करता हूं, और इन सभी में सोचते हैं कि वो बहुगुणित हो रहे हैं।
मैं तो बस सेवकाई कर रहा हूँ। नहीं नहीं, इसके बारे में नहीं कहा है, यहाँ कुछ और ही कह रहा है। ये क्या कहता है? ठीक है, छोड़ो, जाने दो, तुमने ऐसा नहीं किया है। अगर साहूकार को देते तो कम से कम इसका ब्याज मिलता। अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या है? ये सेवकाई अगर किसी और को देते तो निश्चय वो कुछ न कुछ करता, वो इसका उपयोग करता है ना।
वो उसे यूज़ करता।
<laughs> देखिए, इस कॉन्सेप्ट में अगर बात करें तो बहुत से लोग दुखी होते हैं, चोट खाते हैं।
हम्म।
देखिए, उनकी सेवकाई उन्होंने तो नहीं की है,
और ये कहने पर आप विलन हो जाओगे
विलन हो जाएँगे, उनकी सेवकाई उन्होंने नहीं की है।
और आपके साथ मैं भी विलन हो जाऊँगा।
<laughs> हमारी सेवकाई हमने नहीं की, किसी और को भी नहीं करने दी। यह कहता है अगर किसी और को दे देते तो ग्रोथ ही नहीं है, ये वैसे ही है।
ब्लॉक करने जैसा, ग्रोथ को ब्लॉक करने जैसा हो गया। मैंने भी नहीं किया, दूसरों को भी नहीं करने दिया।
यानी किसी और को भी करने नहीं दिया, किसी को नहीं लाया, किसी को तैयार नहीं किया, जो मुझे दिया वैसे ही है। फाइन। देखिए, मिशनरी आए, बीज बोए, चले गए। अब देखिए कितने फल मिले, कितनी बड़ी कटनी है आत्माओं की। आत्मा के बारे में कह रहा हूं, वो आ रहे हैं। उस समय उन्होंने हॉस्पिटल या स्कूल सब कुछ किया, सर्विसेज की। आज भी क्या हो रहा है, बहुगुणित हो रहा है ना।
जी हाँ, ज़रूर, हाँ।
यानी देखिए, उन्होंने डेढ़ सौ साल पहले जो किया था अब चल रहा है। अब मैं जो कर रहा हूं कि अगले बीस पच्चीस साल रहेगा। कितनी सेवकाई पच्चीस साल बाद नाश हो गई। तो वो सब कहां पर हैं? उन्होंने खुद कुछ नहीं किया और किसी को करने नहीं दिया। यही तो आज होने वाली सबसे महत्वपूर्ण बात है।
ये बहुत ही डेंजरस पोजीशन है, क्योंकि हिसाब मांगते वक्त जवाब क्या देंगे ऐसा एक सवाल खड़ा होता है। <laughs>
यहाँ देखिए, उन्होंने जो गलती की थी वही दोहरा रहे हैं अभी भी।
हम्म।
मैं तो सेवकाई में हूँ। कोमा स्टेज आपने देखा होगा। क्या उनमें जान है? जान है, बस केवल जान है, लेकिन कोई एक्टिविटी नहीं है। ये बिल्कुल ऐसे ही है, कोमा स्टेज में है, टैलेंट छिपे हैं।
ठीक है, अब मेरा सवाल यह है कि आखिर एक मिनट बचा है। इस parable से मत्ती एक कुछ विषय को बताते हैं, पर लोग राज्य को भी वो कनेक्ट कर रहे हैं। हम भी टैलेंट के बारे में बात करते हैं। ठीक है, मुझे टैलेंट दिए हैं, मान लिया एक व्यक्ति पाँच को दस कर रहे हैं, एक दो को चार कर रहे हैं। ठीक है, मुझे पता चल रहा है कि अ, मुझे टैलेंट है मुझमें, लेकिन मैं उसे किसी से छिपाए बिना उ- उसे डबल करना है मुझे। ऐसे कहने वालों के लिए आपका क्या संदेश है?
पहले ये देखिए कि हमें क्या दिया गया है, वो टैलेंट हमें जानना है।
जी
कई बार परमेश्वर के लिए इनिशिएटिव लेने पड़ते हैं। पहला कदम इनिशिएशन।
हाँ, फर्स्ट स्टेप इनिशिएशन, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते कि कुछ भी नहीं है।
देखिए, हाँ, प्रभु के लिए राह देखते मत रहिए।
हम्म step out, step out,
पहले तो आप पहला कदम बढ़ाइए, स्टेप out पहली बात है। अगला कदम वो उठाएँगे, वो आपका हाथ थामेंगे, उठाएँगे, हाथ थाम कर उठाएँगे।
एग्जैक्टली.
अगर मैं अपने हाथ बांध कर खड़े रहूँ तो क्या होगा? It's not fair.
जी।
आज यही सबसे बड़ी समस्या है। मेरे पास सब कुछ है, प्रभु मेरे लिए खोले, ऐसा नहीं होगा। आगे बढ़िए। पतरस को मैं आकर तुम्हें पानी पर चलाऊँगा नहीं कहा, तू आ कहाँ, चलना आता है तो चलो, अगर तुम डूबोगे तो मैं उठाऊँगा, नहीं तो हम दोनों जाकर नाव में बैठ सकते हैं। लेकिन पहला कदम उठाना है। कुछ भी कदम उठाए बिना बैठे रहने वाला एक ग्रुप है। God will do, God will do, God will do.
नहीं, देखिए, एक दिन जब प्रभु आ जाएंगे तो अंत बहुत बुरा होगा। प्रभु अलग ही अंत देंगे, हमें कहने की जरूरत नहीं, वो इसे देखेंगे।
जी ज़रूर।
तो जो इच्छा रखते हैं उन्हें यही तो करना चाहिए।
ओके, सो स्टेप आउट। एक और बात, कुछ भी नहीं है ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो हमारे पास है उसे हाउ डू यूज़ ऐसा हमें सोचना है।
परमेश्वर ने किसी को भी खाली हाथ नहीं भेजा, हर एक में योग्यता है।
करेक्ट। जैसा कि आपने कहा, हम स्टेप आउट करेंगे और आगे बढ़कर अगले बड़े बड़े चीज़ों को देखेंगे। अगले एपिसोड में और भी कुछ इंटरेस्टिंग विषय हैं, उसे भी देखेंगे। इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद।
दृष्टांत और रहस्य इस कार्यक्रम को देखने के लिए धन्यवाद। इस कार्यक्रम के माध्यम से प्रभु के राज्य के रहस्य को आप जाने होंगे, यह हमारा विश्वास है। इस कार्यक्रम को बहुत से लोगों के साथ साझा करें।